इस वीडियो में मैं आपको रणबीर कपूर की Animal मूवी की काफी ऐसी चीजें बताने वाला हूं जो आपको शायद ही पता होंगी। इसके अलावा इस मूवी की ending and post credit scene के बारे में भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो भाई सबसे पहले मैं आपको बता दूं, Animal मूवी ने डे वन को कमाई की है 116 करोड़ रुपए की, जिसमें से 60 करोड़ का कलेक्शन तो इंडिया में किया है एंड बाकी वर्ल्ड वाइड। एंड भाई इसी के साथ ही मूवी बन गई है biggest opener on non holiday release for a Hindi film. And भाई इसके अलावा इस साल Animal मूवी से ऊपर सिर्फ दो मूवी है एंड भाई वो दोनों मूवी शाहरुख खान की है, जिसमें पहली मूवी है Jawan, जिसने डे वन को कलेक्शन किया था 125 करोड़ का, एंड वहीं दूसरी मूवी है Pathan, जिसने डे वन को 106 करोड़ का कलेक्शन किया था। बाकी भाई अब मूवी के बारे में बात करें तो भाई इस मूवी के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने एक इंटरव्यू के दौरान बताया था कि इस मूवी का टोटल रन टाइम अप्रोक्स तीन घंटे पैंतालीस या छियालीस मिनट का था, लेकिन उन्होंने इस मूवी को कट करके तीन घंटे इक्कीस मिनट का बना दिया। एंड भाई अभी लेटेस्ट न्यूज ये आ रही है कि जब इस मूवी को ओटीटी पर रिलीज किया जाएगा उस टाइम पर इस मूवी का रन टाइम अप्रोक्स चार घंटे का होने वाला है। एंड भाई ओटीटी पर जब ये मूवी रिलीज की जाएगी उस टाइम पर हमें पता चल जाएगा कि कौन-कौन से सीन्स को थिएटर कट में से कि कौन-कौन से सीन्स इस मूवी से रिमूव किए गए हैं। एंड भी डेफिनेटली वो सीन्स बहुत ज्यादा ब्रूटल एंड वॉयलेंट ही होंगे, इसी वजह से शायद उन सीन्स को रिमूव किया गया है। बाकी भाई इस मूवी में जो रणबीर कपूर ने मशीन गन यूज की थी वो मशीन गन किसी सीजीआई से नहीं बनाई गई, उस मशीन गन को बनाने के लिए हाईली स्किल्ड वर्कर्स लगे थे। एंड भाई इस मशीन गन को बनाने में टोटल कॉस्ट एक करोड़ रुपए की आई थी। एंड भाई इसका टोटल वजन पांच सौ किलो था। बाकी भाई अब इस मूवी की ending and post credit scene के बारे में बात करते हैं। एंड भाई ENDING में हमको देखने को मिलता है कि रणबीर कपूर ने अपनी फैमिली को प्रोटेक्ट करने के लिए बॉबी देओल को मार दिया है, लेकिन भाई Post Credit Scene में हमको देखने को मिलता है कि बॉबी देओल का एक छोटा भाई था जिसको उन्होंने सर्जरी के थ्रू बिल्कुल रणबीर कपूर जैसा बना दिया है। एंड भाई बॉबी देओल का मरने से पहले ये प्लान था कि उसके छोटे भाई को रणबीर कपूर का डुप्लीकेट बनाकर स्वास्तिक इंडस्ट्री एंड बलबीर सिंह को मारा जाए, लेकिन भाई रणविजय बलबीर सिंह ने बॉबी देओल को मार दिया एंड भाई उनका ये प्लान नहीं चला। लेकिन भाई Post Credit Scene में हमको दिखाया गया कि बॉबी देओल का छोटा भाई बिल्कुल रणबीर कपूर का डुप्लीकेट बन चुका है। एंड भाई Post Credit Scene में हमको ये भी पता चलता है कि Zoya Pregnant हो चुकी है एंड वो रणविजय बलबीर सिंह का बच्चा कैरी कर रही है। बाकी भाई Post Credit Scene में हमको ये भी देखने को मिलता है कि बॉबी देओल के छोटे भाई ने रणविजय बलबीर सिंह के दो आदमियों को उठा लिया है एंड भाई उनको ब्रूटल तरीके से मार दिया है। एंड उसी के साथ हमको ये भी पता चलता है कि बॉबी देओल की थर्ड वाइफ ने ट्विंस को जन्म दिया है। एंड इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है। एंड भाई इसकी सेकंड पार्ट का जो नाम होने वाला है वो होने वाला है Animal Park. एंड भाई अगर आप ध्यान से देखोगे तो भाई सेकंड पार्ट का जो नाम लिखा आ रहा है उसका कलर रेड है एंड वहीं जो फर्स्ट पार्ट का नाम लिखा आ रहा था उसका कलर गोल्डन था। तो भाई आप अंदाजा लगा लो कि फर्स्ट मूवी में ही हमें इतना ज्यादा ब्लड एंड वॉयलेंस देखने को मिला है, तो भाई इसके सेकंड पार्ट का जो लोगो रेड है उसका क्लियरली ये इंडिकेशन है कि भाई सेकंड मूवी में हमको बहुत ज्यादा ब्लड एंड वॉयलेंस देखने को मिलने वाला है फर्स्ट पार्ट से भी ज्यादा। बाकी भी सेकंड पार्ट में मेनली हमको यही दिखाया जाएगा कि भाई बॉबी देओल का छोटा भाई अपने भाई एंड फादर की डेथ का बदला लेने के लिए रणविजय बलबीर सिंह के पीछे पड़ने वाला है। बाकी भाई इसके सेकंड पार्ट को लेकर आपका क्या विचार है मुझे कमेंट्स में जरूर बताना।